तरकाशी से बड़ी खबर आ रही है उतरकाशी में हुए टनल हाथ से जुड़ी बड़ी खबर हम आपको बता दे आगर बोरिंग मशीन का प्लेटपॉर्म तयार कर लिया गया है मलबे के अंदर फसे पाइप को गैस कटर से काटा जा रहा है सब कुछ ठीक रहा तो पाइप को आगे बढ़ाने का काम शुरू हो जाएगा हम आपको बता दे कि एक बार फिर से ओगर मशीन के लिए जो प्लेटपॉर्म तयार करना था उसे तयार कर लिया गया है क्योंकि कल इसमें कुछ खराबी आ गई थी जिसे दुरुस्त करने का काम चल रहा था अब बड़ी खबर ये है कि ओगर मशीन के लिए जो बोरिंग प्लेटपॉर्म तयार किया जाता है वो बनकर तयार कर लिया गया है मलवे के अंदर फासे पाइप को गैस कटर से काटा जा रहा है सब कुछ ठीक रहा तो पाइप को आगे बढ़ाने का काम भी अब शुरू कर दिया जाएगा तो बीच बीच में इस तरह के डिस्ट्रक्शन आ रहे हैं जिसके वज़ाए से रिसकी ऑपरेशन में देरी हो रही है और इसलिए बहुत धीरे धीरे काम आगे बढ़ा है कल 16 मीटर की दूरी पर काम वहाँ से शुरू किया गया था और आप 3 मीटर और काम को आगे बढ़ाया गया है उसके बाद फिर दिक्कत आ गई थी लेकिन आप बताया जा रहा कि आगर बोरिंग मशीन के लिए प्लेटफॉर्म तयार किया जा चुका है और इसी पर बातशित करने के लिए Ground Zero से बलबीर परमार इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं बलबीर ओगर मशीन के लिए जो प्लेटफॉर्म बनकर तयार होना था क्या वो तयार हो चुका है और आप हम ये मान के चले एक बार फिर से काम पूरी तरह से आगे फुल स्विंग में बढ़ेगा बिल्कुल जो ओगर मशीन के लिए जो फ्लोटफॉर्म तयार होना था वो तयार कर लिया गया है इसमें ग्राउंड जीरो पर हमें आपको तश्विरे दिखा सकते हैं कि किस तरह की हल्चल अंदर है लगातार हरकत हरकत में अंदर जो अंदर जो मजदूर है जो एंडियर्म के जवान है वो काम कर रहे है क्योंकि इसमें जो बाधा आई है जो पाइप और सरिया बताया जा रहा है और इसमें अपडेट यह है कि लगातार वहां पर हरकत है और जो जो टेक्निकल टीम है जो मजदूर है जो एंडियर्म के जवान है वहां पर मैनूली तरह के से गेस कटर के माधियम से जो पाइप के अंदर जाके जो पाइप जो फसे हुए है जो जो बादा बन रहे तो जो जो यह पाइप इचाने काम है यह तेजी से आगे बढ़ेगा पर यहां पर समिश्या यह आ रही है पिसले हम 48 घंटे की बात करें तो लगातार एक के बाद एक जो पाइप है वो रुकाउड बन रहे है फिर उनको मेनुरिक तरीके से काटा जा रहा है जिसके बाद क क्या हो रहा है कि समय बहुत जादा लग जा रहा है पिस्ते 24 घंटे में पिस्ते जब ब्रीब की गए तो 24 घंटे में 1.8 मीटर ही आगे बढ़ा था पाइप जो आर्समिन के पाइप आगे बढ़े थे और फिर से 24 घंटे होने वाले है वलवीर कितने मीटर और अंदर की तर तो उससे दूरी का पता चल गया था कि कितनी दूरी पे जो मजदूर हो फसे 57 मीटर की दूरी थी तो लगभग उसी अंदाजय को लेके जो यह 800 में के जो पाइप है वह बिचाए जा रहे है तो लगभग 46.8 मीटर पाइप इसमें पहुंच चुके है और जो बताया जा रह जाके जो मैनुली की तरीके से काटा जा रहा है जो पाइप फसे हुए है जब वो पूरा कर लेंगे उसके बाद जो रास्ता किलियर हो जाएगा तो जो अमेरिकन ऑगर बोरिंग मशीन है वो काम करना सुरू कर देगी अगर फिर बादा ना आई अगर फिर इसी तरह से जो गेस कटर से जो परकिरिया चल रही है काटने की पाइप को उसको अगर कार दिया जाता है तो कह सकते हैं कि लगातार कोशितें जारी है और सभी उम्मीद कर रहे है कि जल्द से जल्द ये रेश्क्यो परसंट पूरा हो 41 जिंदेगिया जो 300 गंटे से चनल के दूसरी तर रह गई है लेकिन उसके बाद भी अलग अलग जैसे जैसे आगे बढ़ते चले जा रहे है उसमें कुछ दिक्कत आ रही है बार-बार मैनवली ही वहाँ पर जो पाइप्स है या फिर जो सर्या है उसको काटे जा रहा है इसलिए थोड़ा वक्त लग रहा है